हाई गाइस स्वागात आप सभी का टिकनिकल एडलांस में मैं हूँ इलियास दोस्तों सावमी ने अपना 64 मेगा पिक्सल वाला रेडमी नोटेट प्रो लॉंच कर दिया है जो एक मिड्रेंज फोन है और इसमें मल्टीकेमर आज है तो वहीं पर वीओ का वीओ वाइट वीओ रेडमी नोटेट प्रो में 6.5 इचका फूल HD प्लस डिस्प्ले है जिसका रिजोल्यूशन 1080 x 2340 पिक्सल है साड़े 19.9 आस्पेक रेशियो के साथ वाटर डॉप नोच वाले इस फोन के फ्रन्ट और बेक पेनल पर गोरिला ग्लास फाई के प्रोटेक्शन है जबकि वीओ वाई 12 में 6.3 इचका HD प्लस हेलो फूल व्यू डिस्प्ले है जिसका रिजोल्यूशन 720 x 1544 पिक्सल है और इसका आस्पेक रेशियो 19.9 अगर ओस और प्रोसेसर की बात करें तो रेडमी नोटेट प्रो में मीडिया टेक के नए गेमिंग प्रोसेसर हेलियो G90T का इस्तेमाल हुआ है रेडमी नोटेट प्रो यूजर्स के गेमिंग अनुभों को बहतर बनाने के लिए कंपनी ने लिक्विड कूलिंग को इस फोन का इस्सा बनाया है यह एंडूर 9 पाइप पर बेस्टेम यूए 10 पर चलता है वहीं पर वियो वाई 12 फोन में उक्टा को मीडिया टेक P22 प्रोसेसर दिया गया है यह एंडूर 9.0 पाइप पर बेस्ट फंटच OS 9 पर काम करता है अगर केमेरा की बात करें तो रेडमी नोटेट प्रो में चार रियर केमेरे है यह कंपनी का पहरा 64 मेगा पिक्सल केमेरा फोन है इस सेंसर के साथ कंपनी ने 8 मेगा पिक्सल का फ्रंट केमेरा दिया गया है फ्रंट केमेरा पोर्टेट बोके और AI फेस ब्यूटी सपोर्ट करता है अगर बेटरी की बात करें तो रेडमी नोटेट प्रो की बेटरी 4500 एमेज की है यह 18 उट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करती है तो यो वाइट ट्वेल में जान अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक और शेर धरूर कीजिएगा और आपने अभी तक हमारा चनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए का वाट कि ऑगर शेर खाना यह वाट की बाट चार्ब